हेलो दोस्तों, जय हिंद। आप सबका Sainik iTi के यूट्यूब चैनल में स्वागत है। हमारे चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों में शेयर कर लें, घंटे को दबा लें, आल प्रेस कर लें, जिससे कि हमारी वीडियो की अपडेट तुरंत पहुंच जाए। दोस्तों, मैं आप लोग को इसके पहले employability skill first year all trade के बारे में बताया था। ये हमारा पार्ट टू है। क्या है? पार्ट टू है। मैं लिख दिया हूँ पहले थंबनेल पर, इसमें से नहीं आएगा, चैनल बंद, फिर मैं दूंगा। तो दोस्तों, इस वीडियो देखने के पहले वो हमारी पक्का देखें वीडियो पार्ट वन, उसमें है एक से लेकर बीस तक। आप पढ़ाएंगे आपको हम ट्वेंटी वन से लेकर फोर्टी तक। चलते हैं तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, रिक्त स्थान की पूर्ति उपयुक्त शब्द से करें। क्या क्या है? मेरा घर तीसरा मंजिल डैश है। क्या बोल रहा है? मेरा घर तीसरा मंजिल डैश है। पर में है, में है, पर है, अंतर्गत नहीं। दोस्तों क्या होगा? मंजिल पर मतलब ऊपर। क्या होगा आंसर? आंसर होगा सी, मेरा घर तीसरे मंजिल पर है। तो आंसर राइट सी होगा, पर। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, सही प्रश्न शब्द भरें। क्या बोल रहा है? सही शब्द भरें। समारोह में वक्ता है। क्या बोल रहा है? डैश समारोह में वक्ता है। क्या समारोह क्या होगा? गलत। कब? गलत। क्यों? गलत। क्या आंसर होगा? डी। कौन? कौन समारोह में वक्ता है? तो आंसर क्या होगा आपका? डी होगा। कौन समारोह में वक्ता है? तो आंसर राइट डी होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस नंबर ट्वेंटी थ्री, निम्न स्तर की भाषा को भी कहा जाता है। जो भाषा होती है निम्न हमारी, क्या कहते हैं उसको हमें? बोल रहा है कि निम्न स्तर की भाषा को भी कहा जाता है। ए स्रोत कोड, बी मिडिलवेयर, सी मशीनी भाषा, डी विधानसभा भाषा। तो आंसर क्या होगा? राइट सी होगा। निम्न स्तर की भाषा को मशीनी भाषा भी कहा जाता है। तो आंसर राइट सी होगा। ट्वेंटी फोर क्वेश्चन नंबर चौबीस नंबर, डैश उच्चारण को संदर्भित करता है। ए डिप्थॉन्ग, बी मंजन, सी विराम चिन्ह, डी ध्वनि का उत्पादन उच्चारण को संदर्भित करता है। तो आंसर क्या होगा? डी होगा। ध्वनि का उत्पादन उच्चारण को संदर्भित करता है। तो आंसर राइट डी होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर पच्चीस, शब्दों के निम्नलिखित सेट को फिर से सही क्रम में चुने। क्या चुने? सही क्रम मतलब लगाएं। जैसे क्या दिया है, सार्थक वाक्य क्या है? शिक्षक, अब्लिक स्कूल, अब्लिक काम किया, अब्लिक उसने, अब्लिक एक के रूप में।
मतलब कि इसका आंसर क्या से होगा? क्या होगा? उसने एक स्कूल शिक्षक के रूप में काम किया, मतलब उसने एक स्कूल के शिक्षक के रूप में काम किया। तो आंसर क्या होगा? आपसे आपका होगा बी होगा, उसने एक स्कूल शिक्षक के रूप में काम किया, तो आंसर राइट बी होगा। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, ट्वेंटी सिक्स नंबर, वह शब्द जो अचानक और मजबूती व्यक्त करता है उस भावना को डैश कहा जाता है। ए विराम चिन्ह, बी इंटरजेक्शन, सी संयोजन और डी एपोस्ट्रोफी। दोस्तों उसका आंसर क्या होगा? उस भावना को इंटरजेक्शन कहा जाता है। वह शब्द जो अचानक और मजबूती व्यक्त करता है उस भावना को क्या कहते हैं? इंटरजेक्शन कहते हैं। आंसर भी होगा सही। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, सत्ताईस नंबर, जब आप उच्च अधिकारियों का अभिवादन करते हैं जैसे शिक्षक, प्रशिक्षक, पर्यवेक्षक, तो आपको उपयोग करना चाहिए, क्या करना चाहिए पहले? सुप्रभात, बी नमस्ते, सी अरे, डी हाय। दोस्तों जैसे हम लोग जाते हैं स्कूल कॉलेज कहीं सुबह सुबह तो क्या कहेंगे? सुप्रभात कहेंगे। क्या कहेंगे? सुप्रभात। तो इसका आंसर क्या होगा? ए होगा। आप कहीं जाते हैं किसी अधिकारी का अभिवादन करते हैं तो उसको आप पहले सुप्रभात करेंगे, प्रणाम करेंगे, नमस्ते करेंगे दोस्तों, तो आंसर क्या होगा? ए होगा, सुप्रभात। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट नंबर, अट्ठाईस नंबर, शब्द में एक मूक अक्षर कौन सा है? क्या बोल रहा है? शब्द में एक मूक अक्षर बोल रहा है। R, B, E, C, S, D, W. दोस्तों आंसर क्या राइट होगा? डी होगा। डब्लू हमारा एक मूक अक्षर है। क्या है? डी आंसर होगा, डी डब्लू। क्वेश्चन नंबर उनतीस नंबर ट्वेंटी नाइन, कौन सा चर्चा का शिष्टाचार करो? मतलब चर्चा में बैठे हैं तो उसमें आपको क्या करना मतलब बोलते हैं उसका शिष्टाचार होगा। आप लोग क्या करेंगे? मतलब वो चर्चा में बैठे हैं तो वहाँ आपका शिष्टाचार क्या होगा? मतलब ए अपना आप अपना ढीला, दूसरों को सुने, सी अप्रासंगिक विवरण के बारे में बात करें, डी अभद्र या अशिष्ट भाषा प्रयोग करें। दोस्तों आप कहीं चर्चा में बैठे हैं तो आपका शिष्टाचार क्या होगा? दूसरे को सुने। क्या? जब चर्चा में बैठे हैं दूसरों को सुनो, वो आपका शिष्टाचार अच्छा होता है, वो आपको करना चाहिए। तो आंसर क्या होगा? बी होगा, दूसरों की सुनो। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी, तीस नंबर, कौन सा चर्चा का शिष्टाचार है उसमें मत करो, मतलब एक नहीं काम करना है, क्या नहीं करना नहीं है, जैसे ऊपर माइंडेड, बी मध्यम स्वर प्रयोग करें, सी दूसरों को सुने, डी अनावश्यक बहस। दोस्तों चर्चा में जो है अनावश्यक बहस नहीं करना चाहिए।
जैसे कोई चर्चा हो रही है पढ़ाई के बारे में तो वहाँ ला देंगे आप झगड़ा की, नहीं, मतलब कि उसमें अनावश्यक बहस मत कीजिए आप। चर्चा जो है आपके जो है शिष्टाचार होता है उसमें आप अनावश्यक बहस मत करें। तो आंसर क्या होगा आपका? डी होगा, अनावश्यक बहस। आगे बढ़ते हैं thirty one question number thirty one, computer का मस्तिष्क कौन सा? देखिए दोस्तों ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, हमेशा आता है बार बार। क्या बोल रहा है? कंप्यूटर का मस्तिष्क कौन सा? Brain. A keyboard, B CPU, C monitor, D hard disk. तो पता है सबको आपको कंप्यूटर का दिमाग क्या होता है? सीपीयू होता है, सेंटर प्रोसेसिंग यूनिट। तो आंसर क्या होगा? बी होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर बत्तीस, कार्डिनल नंबर कौन सा है? देख रहे हैं ए बी सी डी है ना, तो आपको साफ दिख रहा है इसमें कि कार्डिनल कौन सा है? ए होगा, टेन। तो कार्डिनल कौन सा होगा? टेन होगा। अब दिख रहे हैं, साफ दिख रहा है ना, ए बी सी डी, तो इसका क्या आंसर होगा? ए होगा, cardinal number ten. Question number thirty three, कौन सा एक कार्डिनल नंबर है? क्या बोल रहा है? कौन सा एक कार्डिनल? दोस्तों जो कार्डिनल होता है इसको बोलते हैं संख्या, हम बोलते हैं कौन संख्या? बुनियादी संख्या बोलते हैं। क्या बोलते हैं? बुनियादी संख्या। कौन सा एक बुनियादी नंबर है या कार्डिनल नंबर है? ये देख रहे हैं बी सी डी, दिख रहा है साहब, तो डी है, इसमें ये बुनियादी संख्या है। आंसर क्या होगा? डी होगा। जो है थ्री एक बुनियादी संख्या है, मतलब कार्डिनल नंबर है, तो आंसर डी। आगे बढ़ते हैं, कौन सी कार्डिनल संख्या है? अब क्या बोल रहा है? आगे पीछे नंबर पूछ रहा है या क्या संख्या पूछ रहा है? कौन सी एक कार्डिनल संख्या है, बुनियादी संख्या है? ए बी सी डी, तो क्या आंसर होगा इसका? डी होगा, वन। वन एक कार्डिनल संख्या है। क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, कौन सा एक कार्डिनल नंबर है? A one, B fifth, C eighth, D second. तो कौन सा है नंबर एक? वन। आंसर क्या ए होगा? वन एक कार्डिनल नंबर है, तो आंसर राइट क्या होगा? वन। कार्डिनल मतलब कि बुनियादी संख्या बोलते हैं इसको। ठीक है दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, कौन सा विस्मयाबोधिक वाक्य है? फिर सुने, कौन सा विस्मयाबोधिक वाक्य है? ए यह कितना सुंदर घर है, बी एक सुंदर घर है, सी क्या एक सुंदर घर है, डी आपका घर सुंदर है। तो आंसर राइट क्या होगा? ए होगा। यह एक कितना सुंदर घर है, तो आंसर राइट ए होगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, कौन सक्रिय आवाज में है? क्या बोल रहा है? कौन सक्रिय आवाज में है? ए राम ने परीक्षा उत्तीर्ण की, मतलब सक्रिय मतलब आवाज दे रहा है, क्या दे रहा है? आवाज। गेंद उसके द्वारा लपकी गई, किसके? उसके द्वारा। सी किताब उसके द्वारा पढ़ी जा रही थी, हमें पिताजी द्वारा घर भगाया गया, ठीक है दोस्तों। तो इसका आंसर क्या होगा? ए होगा। राम ने परीक्षा उत्तीर्ण की, मतलब है कि एकदम बोल रहा है कि राम ने परीक्षा उत्तीर्ण की, तो सक्रिय आवाज है कि राम ने परीक्षा उत्तीर्ण की, तो आंसर राइट ए होगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, निष्क्रिय आवाज में कौन सा है? क्या बोल रहा है? निष्क्रिय आवाज में कौन सा है? ए होगा मोहन एक घर रंग रहा है, क्या बोल रहा है? मोहन एक घर रंग रहा है। बी वह एक किताब पढ़ रही थी। सी उनका जन्मदिन हमारे द्वारा मनाया गया। डी मैंने वह फिल्म देखी। दोस्तों तो इसका आंसर राइट क्या होगा? सी होगा। उनका जन्मदिन हमारे द्वारा मनाया गया, कौन सी है? निष्क्रिय आवाज मतलब है उनके द्वारा, क्या बोला है? उनके द्वारा, तो आंसर राइट सी होगा। क्या होगा? सी। क्वेश्चन नंबर उनतालीस, कौन सा एक संयोजन नहीं है? क्या बोल रहा है? कौन सा एक संयोजन नहीं है? ए और बी नहीं तो सी लेकिन डी पर, क्या होगा? तो आंसर राइट डी होगा, पर। ये संयोजन नहीं है, और है नहीं है लेकिन ये पर आ गया, तो आंसर क्या होगा? डी होगा, पर। दोस्तों आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है फोर्टी नंबर। आप लोग को मैं बता दिया हूँ दोस्तों, जो निम्मी ने पीडीएफ दिया है हम लोग उसको हिंदी में करके बनाते आप लोग को हैं, उसको हिंदी में करते हैं, टाइप करते हैं, फिर पढ़ाते हैं दोस्तों। तो आप लोग पढ़िए, बहुत कम टाइम में सिर्फ क्वेश्चन आंसर है, ये आपको फायदा होगा, क्योंकि जो निम्मी ने पीडीएफ दिया है सिर्फ निम्मी से आ रहा है क्वेश्चन आपको, बाकी कहीं क्वेश्चन नहीं आ रहा है, चाहे वो किसी कोई बुक हो, रेंत की हो, चाहे राय किसी की होगी, कहीं से नहीं आ रहा है। जो निम्मी पीडीएफ दे रहा है उसी में पूछ रहा है। तब लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों में शेयर कर लें, घंटे को दबा लें, आल प्रेस कर लें। चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी, खेल रहे हैं कौन सा भूमिका का लाभ नहीं है? क्या बोल रहा है? कोई खेल रहा है या बच्चे खेल रहे हैं, कौन सा भूमिका का लाभ नहीं है? ए आत्मविश्वास बनाता है, बी सुनने कौशल विकसित करता है, सी रचनात्मक समस्या को सुलझाने के कौशल विकसित करता है, डी बोरियत विकसित करता है। तो इसका आंसर क्या होगा? डी होगा, बोरियत विकसित करता है। दोस्तों आज के लिए इतना ही, धन्यवाद, जय हिंद।